प्रेम और विरह। परमार्थ में सफलता प्राप्त करने के लिए साधक के हृदय में सतगुरु और प्रभु के प्रति प्रेम का विकसित होना बहुत जरूरी है और प्रेम गहन भक्ति भाव से पैदा होता है। सतगुरु के चरणों से जब प्रीति की पक्की डोर बंध जाती है, तब ध्यान दूसरी ओर जाता ही नहीं है। इसी को प्रेम की अनन्य अवस्था कहते हैं। प्रेम की ऐसी अवस्था प्राप्त होने पर साधक अपने आप संसार से विरक्त हो जाता है। परमात्मा के साथ मिलाप का साधन केवल उसका प्रेम है और जीव को सच्चे आनंद की प्राप्ति परमात्मा के साथ मिलाप होने पर ही होती है। इसीलिए बुल्ला साहब प्रभु से विनती कर रहे हैं कि हृदय परमात्मा के प्रेम से लबालब भर जाए। अब की बार मोपे होहु दयालु, रोम रोम जन होए निहाल। जन बिनवे आठों पहवार, तुम्हरे चरण पर आपा वार। तुम तो राम हहु निर्गुण सार, मोरे हिये में तुम आधार। तुम बिन जीवन कौने काज, बार बार मोको आवे लाज। सतगुरु चरणन साज समाज, बुल्ला मांगे भक्ति राज। हे प्रभु, तुमसे बिछड़े हुए अनेक जन्म बीत गए हैं। तुम्हारा यह दास तुम्हारे चरण कमलों पर अपने आप को न्योछावर करता है। आठ पहर यही प्रार्थना करता रहता है कि आप मुझ पर दया करो और इसी जन्म में दर्शन देकर कृतार्थ करो, ताकि मेरा रोम रोम आनंद से भर जाए। तुम निर्गुण निराकार हो, तुम ही परम तत्व हो। मेरे हृदय को केवल तुम्हारा ही सहारा है। तुम्हारे बिना यह जीवन किसी काम का नहीं है। मुझे बार बार लज्जा आती है कि मैंने इतने जन्म तुम्हारे प्रेम, तुम्हारी भक्ति के बिना व्यर्थ गंवा दिए हैं। अब तो सतगुरु की चरण शरण ही मेरे लिए सब कुछ है। हे प्रभु, मेरी विनती है कि मुझे केवल अपनी भक्ति का सच्चा धन, सच्चा राजपाट प्रदान करो। यारी साहब भी यही फरमाते हैं कि प्रभु को सदा हृदय में बसा कर रखो। सत्य तो यही है कि प्रभु का प्रेम ही प्रभु से मिलाप का सर्वश्रेष्ठ साधन है। ये यारी हरि हिये में राखहो, बड़ी ये यार से सत्ते बाखहो।
जब हृदय में हर पल प्रभु के दर्शन की चाहत बनी रहती है, तभी भक्ति भाव प्रबल होता है, यानी प्रभु के चरणों में साधक की पक्की लगन लग जाती है। तब प्रभु के दर्शन के सिवाय और कोई भी इच्छा शेष नहीं रहती। इसी अलौकिक प्रेम से सराबोर साधक की अवस्था का वर्णन करते हुए जगजीवन साहब कहते हैं, पैया पकड़ी मैं लेऊं मनाए, कहों कि तुम ही कहें मैं जानो, अब तुम्हारी सरन ही आए। जोरी प्रीत न तोरी कबहूं, यह छवि सुरति बिसर नहीं जाए। निरखत रहो निहारत निस दिन, नैन दरस रस पियो अघाए। जगजीवन के समरथ तुम ही, तजि सतसंग अनत नहीं जाए। हे प्रभु, मैं तुम्हारे पांव पकड़कर तुम्हें मना लूंगा। मैं तो केवल तुम्हें ही अपना समझता हूं और तुम्हारे आगे ही विनती करता हूं। मैं दूसरे सभी सहारे छोड़कर तुम्हारी शरण में आ गया हूं। मैंने तुम्हारे साथ प्रेम की पक्की गांठ बांध ली है। अब मैं प्रेम का धागा कभी नहीं तोड़ना चाहता। मैं चाहता हूं कि मेरा ध्यान कभी भी तुम्हारे सुंदर स्वरूप से अलग न हो। दिन रात तुम्हारे सुंदर स्वरूप का दर्शन करता रहूं, ताकि दर्शन का अमृत पीते हुए हृदय शांत रहे। हे मेरे सर्वसमर्थ स्वामी, तुम ऐसी दया करो कि मैं सत्संगति को छोड़कर कभी किसी दूसरी ओर न जाऊं। जब तक हृदय प्रभु के प्रेम में पूरी तरह मगन नहीं होता, तब तक प्रयास करने पर भी साधक को परमार्थ में सफलता नहीं मिलती और साधना करना नीरस लगता है। गुलाल साहब साधक की ओर से प्रभु के आगे विनती कर रहे हैं कि वह दया करके सूने हृदय को प्रेम से भर दे। प्रभु जी, वर्षा प्रेम निहारो, उठत बैठत छिन नहीं बीतत, याही रीत तुम्हारो। समय होए भा असमय होवे, भरत न लागत बारो। जैसे प्रीति किसान खेत सो, तैसो है जन प्यारो। भक्त बछल है बान तिहारो, गुण अवगुण न बिचारो। जह जह जाव नाम गुण गावत, जम को सोच निवारो। सोवत जागत सरन धर्म यह, पुलकित मन ही बिचारो। कह गुलाल तुम ऐसो साहब, देखत न्यारो न्यारो।
हे प्रभु, मुझ पर अपने प्रेम की वर्षा कर दो। तुम्हारे भक्त कैसी भी अवस्था में हों, तुम हर पल, हर घड़ी उन पर प्रेम और दया बरसाते रहते हो। तुम समय असमय नहीं देखते, पल भर में अपने भक्तों का हृदय प्रेम से भर देते हो। जिस प्रकार किसान को खेत से प्यार होता है, उसी प्रकार तुम्हें अपने भक्तों से प्यार है। भक्तों की रक्षा और संभाल करना तुम्हारा स्वभाव है। तुम भक्तों के गुण अवगुण देखे बिना ही उन पर दया करते हो। हे प्रभु, तुम ऐसी दया करो कि मैं जहां भी जाऊं तुम्हारे नाम का ही गुणगान करता रहूं। तुम कृपा करके मेरे मन से यम की चिंता दूर कर दो। तुम्हारी दया से सोते जागते हर समय तुम्हारी शरण में रहना ही मेरा धर्म बन जाए और मैं प्रसन्नतापूर्वक तुम्हारे ध्यान में मगन रहूं। हे प्रभु, तुम्हारे रंग न्यारे हैं, मैं तुम्हारी लीला देखकर दंग रह गया हूं। जब हृदय में प्रभु के प्रति प्रेम जाग उठता है, तब जीव सचेत हो जाता है। उसे बोध हो जाता है कि प्रभु की शरण के अलावा उसका कोई ठिकाना नहीं है। भ्रम में पड़कर जन्म जन्म तक इस संसार में भटकते रहने के लिए उसे बहुत पछतावा होता है। यहाँ जगजीवन साहिब इसी भाव को व्यक्त कर रहे हैं। साहिब समरथ प्रीति तुम्हते लागी, नेग जन्म कर्म फंद परयो नाही जागी। अपथ पंथ तत जाने भूले हूँ अभागी, ते ही परयो सुध बुध हरियो कौन जुगत त्यागी। जगजीवन दास करे बिनती चरण सरन लागी। जीवात्मा कहती है, हे सर्वसमर्थ प्रभु, अब मेरे अंदर तुम्हारे प्रति सच्चा प्रेम जाग उठा है। जन्म जन्मांतर से मैं कर्मों के जाल में फंसकर अज्ञानता की नींद में सोई रही। तुम्हारी ओर से अचेत रहने के कारण मैं अनेक जन्म भटकती हुई कुमार्ग पर चलती रही। मैं ऐसी अभागिन हूं जिसे उस परम तत्व यानी प्रभु प्राप्ति के सच्चे मार्ग का ज्ञान ही नहीं मिला। मेरी सुध-बुध खोई रही और मैं समझ ही नहीं पाई कि गलत रास्ता छोड़कर सही रास्ते पर कैसे आऊं। मेरी यही प्रार्थना है कि अब मुझ पर दया करके अपनी चरण शरण बख्श दो। परमात्मा के प्रेम का आधार सतगुरु का प्रेम है। इसी संदर्भ में गुलाल साहब कहते हैं कि जिनके हृदय में सतगुरु के प्रति प्रेम और भरोसा पैदा हो जाता है, केवल उन्हें ही प्रभु से मिलाप का सौभाग्य प्राप्त होता है।
कह गुलाल सो पावई सतगुरु की परतीत। जो साधक सतगुरु के प्रति पूरी तरह समर्पित हो जाता है, उसी के हृदय में प्रभु का प्रेम उत्पन्न होता है। दूलनदास जी एक सुंदर दृष्टांत द्वारा इस भाव को स्पष्ट कर रहे हैं। दुई पहिया के रथ चढ़ेऊं, गुरु सारथी मोर, दूलन खेलत प्रेम पथ, आड़ी जगत की झोर। अर्थात आत्मा शरीर रूपी दो पहियों वाले रथ पर सवार है और सतगुरु इस रथ के सारथी हैं। सतगुरु की दया से ही यह रथ संसार की बाधाओं को लांघ कर प्रभु प्रेम के मार्ग पर आगे ही आगे बढ़ता जाता है। जब सेवक के हृदय में सतगुरु के प्रति अथाह प्रेम जागृत हो जाता है, तब उसे यह डर सताने लगता है कि कहीं सतगुरु उससे रूठ न जाएं। गोविंद साहब अपने सतगुरु से फरियाद करते हैं, हमसे जिन रूठिया मोर पिया, तोहरे खातिर करिला जो गिरवा, कुल मर्यादा छोड़ दिया, तोहरे ओद्र में जन्म लिए है, जस माखन में होत घिया। गोविंद के गुरु भीखा साहब, सदगुरु चरणवा में लगाओ हिया। हे मेरे प्यारे सतगुरु, आप मुझसे रूठना नहीं। मैंने आपको पाने के लिए सब कुछ त्याग दिया है और कुल परिवार की मर्यादा को भी छोड़ दिया है। कहने का अभिप्राय है कि जब साधक सतगुरु से अंतर्मुख साधना की युक्ति सीख लेता है, तब उसका ध्यान बहिर्मुखी साधनों से हट जाता है। ऐसी दशा में कुटुंब परिवार के लोग उसे ताने देते हैं कि यह व्यक्ति हमारे कुटुंब की रीतियों को नहीं मानता है, परंतु साधक कभी भी लोकलाज की परवाह नहीं करता। वह निडर होकर नाम की साधना में जुटा रहता है। आप आगे कहते हैं, हे सतगुरु, अपनी शरण में लेकर जब आपने मुझे दीक्षा प्रदान की तो मेरा फिर से जन्म हो गया। अब मेरा और आपका संबंध मक्खन में मिले घी जैसा हो गया है। मेरे ऊपर ऐसी कृपा कीजिए कि मेरी लगन सदा आपके चरणों से लगी रहे। जीव का पहला जन्म माता के उदर से होता है, लेकिन जब वह सतगुरु की शरण में आकर उनकी कृपा से नाम भक्ति में लग जाता है, तब उसका पारमार्थिक जन्म होता है। इसी अवस्था में साधक अपने असली उद्देश्य को प्राप्त करता है। साधक चाहता है कि निरंतर सतगुरु के स्वरूप को निहारता रहे। जब सतगुरु देह स्वरूप में उसके सामने होते हैं, तब भी वह सतगुरु को एक टक देखना चाहता है।
वह मन ही मन यही विनती करता रहता है कि उसके सतगुरु उसे नजर भरकर देख लें, लेकिन सतगुरु उसके अंदर विरह और प्रेम की चिंगारी पैदा करना चाहते हैं, इसलिए वह उसकी ओर ध्यान नहीं देते। तब सेवक के अंदर तड़प पैदा होने लगती है। इसी अवस्था को गोविंद साहिब ने बड़े सुंदर ढंग से प्रस्तुत किया है। मोरे पिया चितवन तोहे लागी, दिन भर चितवे रात भर चितवे, चितई चितई हम भोर किया। हम चितई तुम चितवत नाही, कठिन कठोर तुम्हार जिया। तुम्हरे चितये सकल जग चितये, तन मन होलासत मोर हिया। गोविंद के गुरु भीखा साहब, चितई चितई अपनाए लिया। हे मेरे प्रियतम, मेरी दृष्टि केवल आप पर ही टिकी हुई है। दर्शन की ऐसी प्यास है कि संसार की अन्य कोई भी वस्तु बिल्कुल नहीं भाती है। पूरा दिन और पूरी रात आपके दर्शन की आस बनी रहती है। इंतजार में सवेरा हो जाता है। आप मेरे प्रति इतने कठोर क्यों हो गए हैं? मैं आपके दर्शन के लिए तड़प रहा हूं, आपकी ओर देख रहा हूं, परंतु आप मेरी ओर एक पल के लिए भी नहीं देखते। आपको अपने इस दीन सेवक पर दया क्यों नहीं आ रही है? जब मुझ पर आपकी दया दृष्टि हो जाएगी, तब सारा संसार मेरे अनुकूल हो जाएगा और मेरा तन मन प्रसन्नता से भर जाएगा। सतगुरु की अपार दया का वर्णन करते हुए आप कहते हैं कि मेरे सतगुरु भीखा साहिब ने मुझ जैसे दीनहीन पर अपनी कृपा दृष्टि डालकर मुझे अपना लिया है। ऐसी दया होने पर जीव की अवस्था ही बदल जाती है। फिर ध्यान किसी दूसरी ओर नहीं जाता, बल्कि हर पल प्रभु के दीदार की चाहत बनी रहती है। साधक की ऐसी अवस्था का दूलनदास जी ने इस प्रकार वर्णन किया है। रटि लागी हिये रमई रमई, गुरु अंतर डोरी पोड़ी दई, नित बाढ़न लागी प्रीति नई, चरना रज अंजन नैन दई, जन दूलन देखत राम सई। आप कहते हैं कि मेरे हृदय में राम राम की रट लगी हुई है, यानी मैं निरंतर प्रभु के नाम का सुमिरन कर रहा हूं। सतगुरु ने मेरी लिव अंदर नाम के साथ जोड़ दी है, जिसके कारण मेरे हृदय में निरंतर प्रभु का प्रेम बढ़ता जा रहा है। मैंने अपनी आत्मा की आंख में प्रभु की चरण धूलि का सुरमा लगा लिया है और अपनी सुरत को शब्द की ध्वनि और शब्द के प्रकाश में अभेद कर दिया है। अब मुझे हर ओर केवल प्रभु ही दिखाई देने लगा है।
जिसके हृदय में प्रभु के प्रति सच्चा प्रेम जाग उठता है, उस जीव का उद्धार निश्चित है। इसी तथ्य को उजागर करते हुए गुलाल साहब कहते हैं, जो पै साच लगन हिय आवे, काटे सकल कर्म के फंदा, आनंदपुर घर छावे। अर्थात जिसके हृदय में प्रभु के प्रति सच्ची लगन पैदा हो जाती है, वह कर्मों के बंधन से मुक्त हो जाता है और अंत में उसका प्रभु के निज धाम आनंदपुर में वास हो जाता है। यारी साहिब भी इसी तथ्य पर बल देते हुए प्रभु के प्रति गहन प्रेम विकसित करने का उपदेश दे रहे हैं। ये यारी हरि जी में कीजै, नेसुदिन प्रेम भक्ति कर लीजै, हरि हरि करते आपा खोवे, तब हरि में हरि अपहुई होवे। आप कहते हैं कि केवल एक हरि के साथ मित्रता करो, केवल प्रभु को ही अपने प्रेम का आधार बनाओ। यह प्रेम कोरे शब्दों द्वारा नहीं, बल्कि दिन रात उसके नाम के सुमिरन और ध्यान में लीन रहकर प्रेम पूर्ण भक्ति के रूप में प्रकट होना चाहिए। जब जीव अपना आपाभाव त्याग कर हरि के सुमिरन द्वारा अपने आप को हरि में अभेद कर देता है, तब वह हरि में समाकर उसका ही रूप हो जाता है। इस संदर्भ में भीखा साहब ने बड़ा सुंदर वर्णन किया है। आप कहते हैं कि प्रभु स्वयं ही माशूक है और स्वयं ही आशिक है, अर्थात वह स्वयं ही प्रियतम बनकर जीव के अंदर अपना प्रेम पैदा करता है और स्वयं ही आशिक को दर्शन देता है। से से आप मासूक बनो है को आसिक दरसाई। जिसके अंदर प्रभु का सच्चा प्रेम हो, केवल वही उस अलख प्रभु की पहचान कर सकता है। किंतु इस दौलत को हासिल करना कोई आसान काम नहीं है। गुलाल साहब स्पष्ट करते हैं कि खुदी को मिटाकर ही यह अनमोल दात प्राप्त हो सकती है। जो पे कोई प्रेम को गाहक होई, त्याग करे जो मन की कामना, सीस दान दे सोई, और अमल की दर्जो छोड़े, आप अपन गति जोई, हरदम हाजिर प्रेम पियाला, पुलिक पुलिक रस लेई। जो भक्त प्रभु का प्रेम पाना चाहता है, उसको चाहिए कि मन से सभी कामनाओं को निकाल दे और अपने अहम भाव को दान में दे दे। आपका तात्पर्य यह है कि जगत का मोह और अहंकार प्रभु से मिलाप के मार्ग में सबसे बड़ी बाधाएँ हैं।
इनको दूर करके ही प्रभु से मिलाप किया जा सकता है। प्रभु के भक्त को चाहिए कि बाकी सब साधन छोड़कर केवल अपने आत्मिक स्वरूप की पहचान की ओर ध्यान दे। उसको चाहिए कि अपने अंतर में सदा आनंद पूर्वक प्रभु के प्रेम का प्याला पीता रहे, यानी प्रभु के प्रेम में ही मगन रहे। इसी भाव को विस्तार से समझाते हुए भीखा साहेब कहते हैं, कहा को प्रेम बिहासन जाए, महंग बड़ा गत काम न आवे, सिर के मोल बिकाए, तन मन धन पहले अर्पण करे, जग के सुख न सुहाए, तजि आपा आपो ही हुए जीवे, निज अनन्य सुखदाए। यह केवल साधन को मत है, ज्यो गूंगे गुड़ खाए। जानहि भले कहे सो कासों, दिल की दिल ही रहाए। प्रेम को खरीदने के लिए, प्रेम का सौदा करने के लिए कोई कहाँ जाए? प्रेम रूपी पदार्थ बहुत महंगा है। इसे प्राप्त करने के लिए सांसारिक धन किसी काम नहीं आता। अपना सिर यानी सर्वस्व देकर ही प्रेम को खरीदा जा सकता है। प्रेम के ग्राहक को चाहिए कि सबसे पहले अपना तन मन धन प्रभु को अर्पण कर दे और संसार के सुखों की ओर से मुख मोड़ ले। उसको चाहिए कि अहम भाव को त्याग कर केवल प्रभु का ही होकर रहे और अपने आत्मिक स्वरूप की पहचान करे। इस सुख के समान दूसरा कोई सुख नहीं है। संत प्रेम का ही उपदेश देते हैं और प्रेम की यह अवस्था वर्णन से परे है। जिस प्रकार गूंगा गुड़ खाकर उसके स्वाद का वर्णन नहीं कर सकता, उसी प्रकार जो साधक प्रेम की सच्ची गति को जान लेता है, वह उस आनंद का स्वयं तो अनुभव कर सकता है, परंतु किसी दूसरे को इसके बारे में कुछ नहीं बता सकता। जो प्रभु से मिलाप के लिए प्रेम और विरह के कठिन मार्ग पर कदम रखता है, उस पर सहज ही प्रभु की कृपा हो जाती है। जिसका हृदय प्रभु के दर्शन के लिए जितना अधिक व्याकुल होता है, प्रभु उतना ही उसके निकट होता है। जगजीवन साहेब की वाणी में यह भाव स्पष्ट झलकता है। सखी री कराऊं मैं कौन उपाई, मैं तो व्याकुल निसदिन डोलों, उन्हीं दर्द नहीं आई। काह जान के सुधि बिसराई, कछु गति जान न जाई।
मैं तो दासी कल्पों पिय बिनु, घर आंगन न सुहाई। तलफ तलफ जल बिना मीन ज्यों, अस दुख मोह अधिकाई। निर्गुण नाह बाह गही सेजिया, सूत ही हियरा जुड़ाई। बिन संग सूते सुख नहीं कबहूं, जैसे फूल कुम्हिलाई। हुए जोगिन में भसम लगायो, रहियो नयन टक लाई। रह यही महल टहल मह लागी, सत की सेज बिछाई। हम तुम उनके सूत रही संग, मिटे सब दुचिताई। विरहिणी जीवात्मा व्याकुल होकर पुकारती है, हे सखी, मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा है कि प्रभु प्रियतम से मिलाप के लिए कौन सा उपाय करूं। मैं प्रभु की जुदाई में व्याकुल होकर दिन रात भटक रही हूं, परंतु प्रभु को फिर भी मुझ पर दया नहीं आती। पता नहीं उसने क्या सोचकर मुझे बिसार दिया है। उसकी गति को समझ पाना संभव नहीं है। मैं प्रभु की दासी हूं और उसके वियोग में तड़प रही हूं। मुझे घर बाहर कुछ भी अच्छा नहीं लगता। जिस प्रकार मछली पानी के बिना तड़पती है, उसी प्रकार मैं भी प्रभु के बिछोह के दुख में बुरी तरह तड़प रही हूं। वह निर्गुण निराकार स्वामी मेरी बाह पकड़कर मेरे अंदर ही आंतरिक सेज पर सोया हुआ है और मेरा हृदय उसके साथ जुड़ने के लिए व्याकुल है। जिस प्रकार पानी के बिना फूल मुरझा जाता है, उसी प्रकार जब तक मुझे प्रभु से मिलाप का सुख नहीं मिलता, मैं भी मुरझाई रहूंगी। मैंने जोगिन बनकर शरीर पर भभूत लगा ली है और टक टकी लगाकर प्रभु की राह देख रही हूं। मैं चाहती हूं कि सच्चे नाम की सेज बिछाकर सदा प्रभु की सेवा करती रहूं, मेरी दुविधा दूर हो जाए और मैं निश्चिंत होकर प्रभु से मिलाप का आनंद प्राप्त करूं। बुल्ला साहिब ने भी प्रभु प्रियतम के विरह में तड़प रही जीवात्मा की अवस्था का बड़ा मार्मिक वर्णन किया है। भासत काहे न जोगिया, यह मरे बिरह दुख रोगिया। बिन जोगी समुझे कल न परत है, क्यों जीवे जन रोगिया। पीर घनेरी सूल उठत है, यह दुख जाने रोगिया। आवे जोगी करे तबीबी, तब सुख पावे रोगिया। मथि मन पवन जे दारू लगाई, जन बुल्ला दुख भगिया। प्रियतम के वियोग में दुखी जीवात्मा पुकार रही है, हे मेरे प्यारे प्रभु, तुम मुझे दर्शन क्यों नहीं देते? विरह का दुख अब रोग बन गया है। असह्य पीड़ा से मरण की स्थिति आ गई है। प्रभु रूपी योगी के बारे में जाने बिना जीवात्मा को चैन नहीं पड़ रहा है। उससे मिलाप के बिना वियोग की यह बेचैनी दूर नहीं हो सकती। प्रियतम के वियोग के रोग से पीड़ित विरहिणी का जीवित रहना कठिन हो जाता है। विरह की इस पीड़ा को केवल वही समझ सकता है जिसे यह रोग लगा हो। प्रभु रूपी योगी के इलाज करने पर ही उसे आराम मिल सकता है। परमात्मा से वियोग के दुख का रोग मन और प्राणों के मंथन की दवा लगाने से ही दूर हो सकता है। अर्थात केवल परमात्मा की भक्ति और नाम की साधना के द्वारा ही आत्मा इस रोग से मुक्त हो सकती है। प्रभु का सच्चा आशिक बनना बहुत कठिन काम है। सच्चे आशिक की तो दशा ही निराली होती है। भीखा साहिब जीव को प्रभु का सच्चा आशिक बनने की प्रेरणा देते हुए कहते हैं, आशिक तू यारे, खोजो मासुक हरि प्यारे, आशिक यारे सब सो न्यारे, निकट ही अपरम पारे, आशिक यारे बहुत पुकारे, हे पिय पिय पपिहारे, आशिक यारे स्वाति आधारे, चात्रिक तन मन वारे, आशिक यारे काज संवारे, मिलो प्रभु प्राण हमारे, भीखा यारे एक बिचारे, भ्रम कपट ही परच उघारे। अगर तू सच्चा आशिक है तो अपने माशूक यानी प्रभु प्रियतम की खोज कर। प्रभु के सच्चे आशिक सबसे अलग होते हैं। वह अपरंपार प्रियतम हमेशा उनके निकट रहता है। सच्चे आशिक पपीहे की भांति स्वाति बूंद की रट लगाकर प्रभु को पुकारते रहते हैं, अर्थात उसके नाम का सुमिरन करते रहते हैं। जिस प्रकार पपीहा प्यास से व्याकुल होकर प्राण दे देता है, परंतु स्वाति बूंद के अलावा कोई दूसरा पानी नहीं पीता, उसी प्रकार प्रभु के सच्चे आशिक के लिए नाम रूपी स्वाति बूंद ही जीवन का आधार होती है। जब प्रभु के प्रेमी भक्त का प्राणों के आधार प्रभु से मिलाप हो जाता है तो उसके सभी कार्य पूरे हो जाते हैं।
उसके जीवन का असली उद्देश्य पूरा हो जाता है। भीखा साहब कहते हैं कि मेरा ध्यान केवल प्रभु में ही लगा है, मैं उसकी ही भक्ति करता हूँ। अब मेरे मन से भ्रम और कपट के सारे आवरण उतर गए हैं। प्रभु के प्रेम में मगन हुआ साधक उस प्रेम से मिलने वाले आनंद को भली भांति समझ जाता है। बुल्ला साहब की वाणी में इसका सुंदर वर्णन हुआ है। शुभ घड़ी शुभ दिन शुभ पल छिन, जब तुम ही लौ लाई, मनसा बाचा कर्मना मेरे धन राम गुसाई। केतिक जन्म चूक प्रभु मेरो, कह लग विनय सुनाई। जन बुल्ला सरनागति आयो, सुमिर सुमिर गुण गाई। जीवात्मा कहती है, मैं उस दिन, उस घड़ी, उस क्षण को शुभ और धन्य मानती हूँ जब मेरे अंदर प्रभु के प्रति प्रेम जागृत हुआ। अब तो मन, वचन और कर्म द्वारा हर प्रकार से केवल प्रभु ही मेरा सच्चा धन है। हे प्रभु, मेरे अनेक जन्म तुम्हारे वियोग में बीत चुके हैं। मैं तुम्हारी जुदाई की पीड़ा का वर्णन नहीं कर सकती। मैं थक हार कर तुम्हारी शरण में आ गई हूँ। अब मुझ पर ऐसी कृपा करो कि मैं सदा तुम्हारे नाम का सुमिरन करूँ और तुम्हारी महिमा का गुणगान करती रहूँ। प्रभु तथा सतगुरु की कृपा से ही जीव के हृदय में प्रेम जागृत होता है। प्रभु से वियोग की पीड़ा से यह प्रेम दृढ़ होता है और इसमें गहनता आती है। विरह प्रभु की ही बख्शिश है। जब विरह का ताप बाकी सभी कामनाओं को भस्म कर देता है, तब केवल प्रभु के दर्शन की ही कामना शेष रह जाती है। जगजीवन साहिब विरह की इसी व्याकुलता का वर्णन कर रहे हैं। झमकी चढ़ जाऊँ अटरियारी, ऐ सखी पूछो साईं के ही अनहरियारी। सो मैं चहों रहों तहें संग ही, निरखी जाऊँ बलिहरियारी। निरखत रहों पलक नहीं लाऊं, सूतों सत से जरियारी। रहों ते ही संग रंग रस माती, डारों सकल बिसरियारी। जगजीवन सखी पायन परिके, मांग लेऊं तिन सनियारी। जीवात्मा कहती है, हे सखी, मैं चाहती हूँ कि पलक झपकते ही प्रियतम के महल में पहुँच जाऊँ। मैं पूछती रहती हूँ कि मेरे प्रियतम का स्वरूप कैसा है। मैं चाहती हूँ कि सदा उसके संग ही रहूँ और उसके सुंदर स्वरूप पर अपना सर्वस्व न्योछावर कर दूँ।
बिना पलक झपके एक टक प्रियतम का दर्शन करती रहूँ तथा निश्चिंत होकर सच्चे प्रियतम की सेज पर सोई रहूँ, अर्थात प्रभु से मिलाप होने पर सत्य की पहचान कर लूँ। मेरी यही इच्छा है कि मैं सब कुछ छोड़कर, सब कुछ भुलाकर सदा प्रभु से मिलाप के आनंद में मगन रहूँ और उसके चरणों से लिपटकर उससे प्रेम का वरदान मांग लूँ। साधक के अंतर में जब एक बार विरह की चिंगारी सुलग उठती है, फिर यह आग बुझती ही नहीं है। विरह की अग्नि विकारों की सारी मलिनता को जलाकर राख कर देती है और हृदय प्रेम के प्रकाश से जगमगाने लगता है। दूलनदास जी एक दृष्टांत द्वारा इस भाव को स्पष्ट कर रहे हैं। दूलन बिरवा प्रेम को जामेउ जे ही घट माहे, पांच पचीसों थकित भे, ते ही तरवर की छाहें। जिस तरह विशाल वृक्ष की छाया के नीचे कोई पौधा पनप नहीं सकता, उसी तरह जिसके हृदय में प्रभु के प्रेम का विशाल वृक्ष विकसित हो जाता है, उसके अंदर पांच तत्व और पच्चीस प्रकृतियों के पौधे पनप नहीं पाते, अर्थात पांच तत्व और पच्चीस प्रकृतियां शिथिल पड़ जाती हैं। हृदय में जैसे जैसे प्रभु के प्रति प्रेम बढ़ता जाता है, उसके दर्शन की तड़प, उससे मिलाप की इच्छा प्रबल होती जाती है। जीवात्मा की इसी तड़प का वर्णन करते हुए गोविंद साहब फरमाते हैं, सजनी सैया बिन मोर दर्द करेजवा होए, बबुरी कै काट गड़ल मोरी अंगुरी पीर घनेरी होए, अपवो न आवे सनेसवो न पठवे सवती बबुरिया बोए, चुनि चुनि कलियां सेज बिछावो समुझी बूझी रह्यो सोए, सखियां गोविंद केकरी वर चितवे एक पुरुष कै जोए। जीवात्मा अपनी सखी को प्रेम और विरह का हाल सुनाते हुए कह रही है, हे सखी, प्रभु के बिना, उसके दर्शन के बिना मेरे हृदय में पीड़ा हो रही है। यह तीव्र पीड़ा उंगली में बबूल के कांटे की चुभन जैसी है। मेरा प्रियतम न तो खुद मेरे पास आता है और न ही कोई संदेश भेजता है। मैंने तो अपने प्रभु से नेह लगाकर अपने लिए बबूल का पेड़ ही उगा लिया है, अर्थात मैंने प्रेम करके अपने लिए विरह के कांटों का भंडार इकट्ठा कर लिया है।
मैं अपने प्रियतम की प्रतीक्षा में कलियाँ चुन चुन कर सेज तैयार कर रही हूँ, अर्थात मेरा हृदय निरंतर प्रभु को पुकार रहा है, परंतु वह जानबूझकर निश्चिंत होकर सोया हुआ है। उसे मेरे आंसुओं की जरा सी भी परवाह नहीं है। आप कहते हैं कि जो जीवात्मा केवल प्रभु को अपना स्वामी मानती है, वह किसी दूसरे का ध्यान नहीं करती। भाव यह है कि सच्चा साधक केवल उस परम पुरुष की, यानी प्रभु की ही भक्ति में लगा रहता है। इस प्रकार जो कार्य कई वर्षों की प्रेम भाव से रहित भक्ति नहीं कर सकती, वह कार्य विरह की तड़प कर देती है। विरह से व्याकुल जीवात्मा को कोई सुध बुध नहीं रहती। वह किसी भी तरह से प्रभु प्रियतम का दीदार करना चाहती है। यारी साहिब की वाणी है, दिन दिन प्रीति अधिक मोहि हरि की, काम क्रोध जंजाल भसम भयो, बिरह अग्नि लगी धधकी, धुधुकी सुलगती अति निर्मल, झिलमिल झिलमिल झलकी, झरी झरी परेत अंगार अधर यारी, चढ़ी आकाश आगे सरकी। जीवात्मा कहती है, मेरे अंदर दिन प्रतिदिन हरि की प्रीति बढ़ती जा रही है। मेरे अंदर विरह की अग्नि इतनी प्रचंड हो गई है कि इसकी लपटों ने काम, क्रोध आदि विकारों के जंजाल को जलाकर राख कर दिया है और मुझे पूरी तरह निर्मल कर दिया है। मेरे अंदर नई चमक पैदा हो गई है। मेरे अंदर विरह के अंगारे बरस रहे हैं और मैं आंतरिक आकाश में आगे कदम बढ़ाती जा रही हूँ ताकि अपने प्रभु प्रियतम का दर्शन कर पाऊँ। जब अंतर में परमात्मा के प्रेम की अग्नि प्रबल हो जाती है, उसी समय शब्द की ज्योति प्रज्वलित हो जाती है। तब विकारों का नाश हो जाता है और आत्मा पूरी तरह निर्मल होकर शब्द के सहारे ऊपर प्रभु के धाम की ओर चढ़ाई करने लगती है। विरहिणी जीवात्मा प्रभु की एक झलक पाने के लिए कितनी बेचैन है, इसका थोड़ा सा विवरण देते हुए दूलनदास जी कहते हैं, दूलन दुई कर जोरी कै, बिनती सुनहु हमारे, हे सखी मोहे बताई दे, साईं के अनुहारे। हे सखी, मैं दोनों हाथ जोड़कर नम्रता पूर्वक विनती कर रही हूँ, कृपा करके मुझे मेरे स्वामी के स्वरूप के बारे में बताओ। जिसके वियोग में व्याकुल होकर जीवात्मा तड़प रही है, वह परमात्मा तो उसके अंतर में ही है। यारी साहिब वह युक्ति अपनाने के लिए प्रेरित करते हैं जिसके द्वारा प्रभु अंतर में प्रकट हो जाता है। आपकी वाणी है, बिरहनी मंदिर दियना बार, बिन बाती बिन तेल जुगत सो, बिन दीपक उजियार। प्राण पिया मेरे ग्रह आयो, रचि पचि सेज संवार। सुखमन सेज परम तत रहया, पिय निर्गुण निरकार। गावह री मिल आनंद मंगल, यारी मिल के यार। हे विरहिणी जीवात्मा, तू शरीर रूपी मंदिर के भीतर दीपक जला ले, अर्थात अपने अंतर में जल रही आत्म ज्योति की पहचान कर ले। यह दीपक सदा प्रज्वलित रहता है, लेकिन गुप्त है और केवल युक्ति द्वारा ही प्रकट होता है। यह युक्ति हमें किसी पूर्ण संत से ही मिलती है। शब्द या नाम के इस दीपक से तेल और बत्ती के बिना ही भीतर प्रकाश हो जाएगा। इस तरह प्राणों से भी प्रिय प्रभु शरीर रूपी घर के अंदर प्रकट हो जाएगा। तू प्रेम पूर्वक उसके आगमन के लिए सेज सजा ले, अर्थात तू अपना ध्यान शरीर के नौ द्वारों से समेटकर अंदर आंखों से ऊपर और मध्य में स्थित सुषुम्ना में एकाग्र एवं स्थिर कर ले। वहां पहुंचने पर तेरा निर्गुण निराकार परमात्मा से मिलाप हो जाएगा और तू आनंद मग्न होकर खुशी के गीत गाने लगेगी। यहाँ आनंद मंगल से भाव है अंदर हो रही शब्द की मधुर धुन को सुनना। प्रभु से मिलन की तड़प जितनी अधिक हो, उतना ही अधिक उसके मिलाप का सुख होता है। विरह का परिणाम बड़ा सुखद होता है। यह प्रभु से मिलाप के आनंद को प्राप्त करने के लिए आखिरी कदम है। इस आनंद का वर्णन करते हुए बुल्ला साहिब फरमाते हैं, हौं खेलत फाग सुहावन, हरि आए मन भावन। जब ते कृपा कियो आजन पर, मोक्ष मुक्ति फल पावन। बाजत ताल मृदंग डफ सुर, सरस राग सुर गावन। देत दान तन मन न्योछावरी, भावरी संत सुभावन। जन बुल्ला ऐसी होरी खेलो, अद्भुत कला समावन। मन को मोहने वाले हरि पधारे हैं, मैं उनके साथ प्रेम की होली खेलने में मगन हूं। मुझे तो उसी पल मुक्ति का वरदान प्राप्त हो गया जब प्रभु ने अपने इस भक्त पर कृपा की। मुझे अपने अंदर शब्द की मृदंग और डफली जैसी सुरीली मनमोहक ध्वनियां सुनाई देती रहती हैं।
जब भक्त अपना तन मन प्रभु पर न्योछावर करता है, तब अंतर में ही संतों को प्रिय लगने वाली परिक्रमा हो जाती है। अर्थात अहम भाव त्याग कर भक्त प्रेम और विश्वास के साथ संतों की समझाई युक्ति के अनुसार परमात्मा की भक्ति करता है। आप कहते हैं कि जीव को प्रभु भक्ति की ऐसी होली खेलनी चाहिए कि वह प्रभु में समाकर उसका ही रूप हो जाए। प्रभु के दर्शन की चाह में तड़प रही जीवात्मा को इस तड़प में ही आनंद मिलता है। वह वियोग की इस पीड़ा से मुक्त नहीं होना चाहती, बल्कि इस व्यथा के साथ प्रभु की याद में खोई रहना चाहती है। दूलनदास जी की वाणी में ऐसा ही वर्णन मिलता है। सतनाम ते लागी अखियां, मन परी गए जिक्र जंजीर हो। सखी नैना बरजे ना रहें, अब ठिरे जात वो ही तीर हो। नाम सनेही बावरे, दृग भर भर आवत नीर हो। रस मत वाले रस मसे, यही लगी लगन गंभीर हो। सखी इश्क पिया से आसिका, तजी दुनिया दौलत भीर हो। सखी गोपी चंदा भरथरी, सुल्ताना भयो फकीर हो। सखी दूलन कासे कहे, यह अटपटी प्रेम की पीर हो। जीवात्मा कहती है, मेरी लगन प्रभु के सच्चे नाम से लग गई है। मेरा मन प्रभु नाम के सुमिरन की डोरी से बंध गया है। मेरी दृष्टि प्रभु के नाम पर टिक गई है। मेरी आंखें यहां से हटना ही नहीं चाहती हैं। नाम के प्रेम में दीवानी ये आंखें उसी की ओर खींची चली जाती हैं। हे सखी, वियोग की पीड़ा के कारण आंखों से सदा आंसुओं की झड़ी लगी रहती है। इस प्रकार जिनके अंदर प्रभु के नाम का गहरा प्रेम जागृत हो जाता है, वे उस प्रेम रस के मतवाले हो जाते हैं और सदा उसी रस में भीगे रहते हैं। प्रभु के प्रेमी भक्तों का प्रभु के साथ ऐसा घनिष्ठ प्रेम हो जाता है कि वे स्वाभाविक रूप से ही धन दौलत और सगे संबंधियों की भीड़ से उपराम हो जाते हैं। मैं अपने प्रेम की अद्भुत पीड़ा के बारे में किसी को क्या समझाऊं? यह ऐसी पीड़ा है जिसके प्रभाव से राजा गोपीचंद, राजा भरथरी और बलख बुखारे के बादशाह इब्राहिम ने अपना राजपाट तक त्याग दिया और प्रभु की भक्ति में लग गए।
विरह प्रेम की वह अनूठी अवस्था है जिसके द्वारा आत्मा का परमात्मा से मिलाप होता है। यह प्रभु के प्रति सच्चे प्रेम को दर्शाती है। बुल्ला साहिब प्रभु के प्रेम में रंगी जीवात्मा की अवस्था का वर्णन इस प्रकार करते हैं। रंग लागो गोरिया, आजु रंग लागो, आपा सोधि भ्रम भागो, तिरगुन गुण गुनही पर जोरा, निर्गुण नाम हिये पागो। झिलमिली झिलमिली तिरबेनी संगम, अविगत गति ब्रह्म जागो। सुर नर मुनि जाको अंत न पावही, सो मोरे नैनन आगो। हरि रंग जुगन जुगन उजियारो, जन बुल्ला साधुन सांगो। आज आत्मा रूपी सुंदरी प्रभु प्रेम के रंग में रंग गई है। उसे अपने निर्मल स्वरूप की पहचान हो गई है, जिससे सब संशय और भ्रम दूर हो गए हैं। अब तीन गुणों के प्रभाव से मुक्ति मिल गई है और निर्गुण प्रभु का नाम हृदय में बस गया है। प्रभु के नाम की साधना करके आत्मा प्रकाश से भरपूर त्रिवेणी के संगम पर पहुंच गई है और उसे अलख अगम प्रभु की पहचान हो गई है। देवता, ऋषि मुनि और मनुष्य जिस प्रभु का पार नहीं पा सके, वह अंदर प्रत्यक्ष दिखाई देने लगा है। आप कहते हैं कि प्रभु के रंग का उजाला, अर्थात प्रभु के प्रेम रूपी रंग का प्रकाश युगों से कायम है। प्रभु प्रेम के रंग में रंग जाना, यानी उसमें लीन हो जाना, संतों की संगति द्वारा ही संभव है। नाम परमात्मा की सृजनात्मक शक्ति। नाम परमात्मा का प्रकट रूप है। यह वह शक्ति है जिसके द्वारा परमात्मा से मिलाप होता है। परमात्मा ने जीवात्मा के साथ अपने मिलाप का यह साधन स्वयं बनाया है और यह भी निश्चित कर दिया है कि नाम का उपदेश किसी संत सतगुरु से ही प्राप्त हो सकता है। नाम ही परमात्मा की सृजनात्मक शक्ति है जिसके द्वारा उस कुल मालिक ने संपूर्ण सृष्टि की रचना की है। इसी संदर्भ में यारी साहिब की वाणी है, मानिक ज्योति बहुत उजियारा, कह यारी सोई सिरजन हारा, साहब सिरजन हार गुसाई, जामे हम सोई हम माही।
परमात्मा से अपार अलौकिक प्रकाश का प्रसार हो रहा है। नाम अथवा शब्द के द्वारा समस्त रचना को रचने वाला वह सृजनहार सब में समाया है और सभी उसमें समाये हैं। नाम परमात्मा से प्रवाहित होने वाली वह चेतन धारा है जिसके द्वारा समस्त रचना का सृजन हुआ है। गुलाल साहब ने अपनी वाणी में इस विषय को खोलकर समझाया है। आदि ब्रह्म की उपजी इच्छा, तब उठो चेतन परिच्छा। चेतन शब्द भयो इकटाई, पांच तत्व ले जग उपजाई। चारि खान को किया पसार, सुर नर नाग सबै अवतार। माया मोह सब रच्यो बनाई, चढ़त चरख फेरत दिन जाई। सृष्टि की रचना की प्रक्रिया को समझाते हुए आप कहते हैं कि आरंभ में परमात्मा अपने आप में लीन था, फिर उसकी सृजन करने की इच्छा हुई। उस चेतन पुरुष के अंदर से शब्द की लहर उठी। उस शब्द में से पांच तत्व पैदा हुए। शब्द में से आकाश पैदा हुआ, आकाश से वायु, वायु से अग्नि, अग्नि से पानी तथा पानी से धरती उत्पन्न हुई। इसी तरह चार खानियां अंडज, जेरज, स्वेदज, उद्भिज पैदा हुई। देवता, मानव और नाग आदि सब की उत्पत्ति हुई। सारे संसार में मोह माया का जाल बिछा दिया गया। जब से सृष्टि की रचना हुई है, तब से ही सृष्टि के सभी जीव माया की चरखी पर चढ़े आवागमन के चक्र में फंसे हुए हैं। यहां आप समझा रहे हैं कि शब्द अथवा नाम परमात्मा की सृजनात्मक शक्ति है। पांच तत्वों का कर्ता भी शब्द है तथा माया का आधार भी शब्द है। निराकार प्रभु स्वयं सृष्टि से निर्लेप है। वह जो कुछ करता है शब्द यानी नाम के द्वारा ही करता है। संत सतगुरु सुरत को शब्द से जोड़ देते हैं तथा शब्द उसे परमात्मा में अभेद कर देता है। इसलिए सदा उस सच्चे शब्द के साथ चित्त लगाकर रखो। मन में जानिए हो सत शब्द चित्त लाए। दूलनदास जी भी इसी सत्य का उल्लेख कर रहे हैं कि शब्द या नाम ही परमात्मा की करतारी शक्ति है। शब्द कहे बिस्तारा, शब्दै सब घट उजियारा। शब्द बूझ जेही आई, सहजे मां तिनही पाई। सहज समान न आना, सहजे मिल कृपा निधाना।
परमात्मा ने शब्द के द्वारा ही सारी सृष्टि का सृजन किया है और शब्द का ही प्रकाश घट घट में समाया हुआ है। जो भाग्यशाली जीव शब्द की पहचान कर लेते हैं, उनका सहज ही परमात्मा से मिलाप हो जाता है। कोई भी दूसरा साधन शब्द के सहज साधन के समान नहीं है। शब्द से जुड़ जाने पर सहज ही दयालु प्रभु से मिलाप हो जाता है। नाम से ही समस्त रचना की उत्पत्ति हुई है। इस भाव का भीखा साहेब ने विस्तार से वर्णन किया है। नामै चांद सूर दिन राती, नामै कीर्तिम की उत्पाती, नाम सरस्वती जमुना गंगा, नामै सात समुद्र तरंगा, नामै गहिर अगूढ़ अथाह, असरन सरन को चरण निबाह, नामै पानी नामै पवना, ररंकार मंगल सुख रवना, नामै धरती नाम आकाश, नामै पावक तेज प्रकाश, नाम महादेवन को देवा, नामै पूजा करता सेवा, नाम जगत गुरु नामै दाता, नामै अज विज्ञान विधाता, नामै सुंदर नूर जहूर, नामै लाए निकट हजूर, नाम अनादि एक को एक, भीखा शब्द स्वरूप अनेक। आप कहते हैं कि नाम से ही चांद, सूर्य और दिन रात बने हैं। नाम से ही गंगा, यमुना, सरस्वती और सात समुद्रों की लहरें उत्पन्न हुई हैं। नाम अनंत अथाह है, बेसहारों का सहारा है। नाम के आधार पर ही पांच तत्वों, पृथ्वी, जल, वायु, अग्नि और आकाश से बनी सृष्टि कायम है। नाम के तेजोमय प्रकाश से ही संपूर्ण जगत प्रकाशमान है। यह सुखदाई नाम ही ररंकार शब्द की मंगलकारी ध्वनि के रूप में सर्वत्र व्याप्त है। नाम महादेवों का भी देव है, अर्थात सर्वोपरि है। नाम ही सबका कर्ता है, वही पूजनीय है और वही सेवा के योग्य है। समस्त विश्व का गुरु और दाता एक नाम ही है। नाम अजन्मा है, वह संपूर्ण ज्ञान का भंडार और रचना का विधाता है। उस कुल मालिक का नूर ही नाम के रूप में प्रकट हो रहा है और यही उसके निकट ले जाता है। नाम अनादि है, अद्वैत है, सदा से एक ही है।
नाम या शब्द ही सृष्टि के अनेक स्वरूपों का कर्ता और आधार है। प्रभु के ऐसे नाम के साथ प्रीति जोड़ने से ही जीवन सार्थक हो सकता है। जगजीवन साहिब ने नाम की महिमा करते हुए इसकी सृजनात्मक शक्ति का वर्णन किया है। बुंद ते एक तीन चौथो लियो छिनही बनाए, नाम सो वह अह ऐसो रहु ते रटा लाए। अर्थात नाम की ऐसी महिमा है कि नाम ने पल भर में एक बूंद से ही पूरी त्रिलोकी की रचना कर दी और चौथे लोक का भी सृजन किया। इसी नाम का निरंतर सुमरन करना चाहिए। आप कहते हैं कि नाम ही हमारा स्वामी है, नाम ही करता है, जिसने संपूर्ण सृष्टि सारे खंड ब्रह्मांड बनाए हैं। करता नाम अह अस खाविंद, जिन्ह सब रचि के बनावा। रंगों के त्योहार होली के माध्यम से नाम के रंग में रंगे साधक की अवस्था का वर्णन करते हुए गोविंद साहिब ने नाम की करतारी शक्ति का इस प्रकार वर्णन किया है। रंग भीनी होरी आई, डफवा बाजन लागे, को बहु बाजे कौन बजावे, कौन पदार्थ गाई। सकल भुवन की सकल साज है, सोई लै लै अबीर उड़ाई। भांति भांति की सुघर नायका, बन बन भाव बताई। जय गोविंद यह ख्याल हाल, को पार न काहू पाई। आप कहते हैं कि नाम के रंग की सच्ची होली का त्योहार आ गया है। अंदर शब्द का बाजा बजने लगा है। शब्द की मधुर ध्वनियों को बजाने वाला स्वयं परमात्मा है। शब्द के द्वारा ही उसने अनेक खंड ब्रह्मांडों की रचना की है और वही प्रभु शब्द रूप में समस्त रचना का संचालन करता है। प्रभु ही जीवन रूपी गुलाल उड़ा रहा है, अर्थात यह सृष्टि केवल शब्द के आधार पर ही अनेक रंगों से भरी हुई प्रतीत होती है। प्रभु इस सृष्टि का नायक है और आत्मा रूपी सुंदर नायिकाएं भांति भांति के शरीर धारण करके अनेक प्रकार के हाव भाव प्रकट कर रही हैं। शब्द रूप में परमात्मा ही उन सब का आधार है। गोविंद साहब कहते हैं कि इस गूढ़ रहस्य का कोई पार नहीं पा सका है। इस मायामय जगत के भ्रमजाल से मुक्त होने का साधन केवल हरि का नाम है। इसी भाव को व्यक्त करते हुए बुल्ला साहिब कहते हैं।
सब पाप जू दोष बहाय दियो, हरि नाम निरंजन परि दुहाई। दूसरो न अवर है यही कली में, जिन तिहु लोक रची रखियो बनाई। हरि के नाम की सर्वत्र महिमा हो रही है। नाम माया से रहित है और इसके प्रताप से सब पाप और दोष मिट जाते हैं। सृष्टि की रचना करने वाले नाम के समान दूसरी कोई शक्ति नहीं है। नाम की महिमा करते हुए आप कहते हैं, नाम प्रताप की महिमा सुनिए, तीन लोक धरि ध्याना, जन बुल्ला राम ही को सेवक, बोलहि शब्द निधाना। नाम की महिमा वर्णन से परे है। नाम तीन लोकों में व्याप्त है। मैं प्रभु का दास पूरे विश्वास के साथ कह रहा हूं कि शब्द अथवा नाम ही सब गुणों का भंडार है।